फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं इन दो कलरों से बहुत ही सुंदर ये ब्यूटीफुल डिज़ाइन लेके आई हूँ। इस डिज़ाइन को आप बेबी sweater में डालिए, बेबी cardigan में डालिए, jacket में डालिए, किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, शोल में डालिए, स्टोल में डालिए, सभी में डल के ये रेडीमेड से भी सुंदर डिज़ाइन बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स, दो सिलाई का डिज़ाइन है, चार सिलाई में डिज़ाइन कंप्लीट होता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पर सिक्स के मल्टीपल में फंदे लेके दो फंदे हम एक्स्ट्रा लेंगे तो हमारा डिज़ाइन अच्छी तरह से बनता हुआ आएगा। डिज़ाइन आपके सामने है। यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आई, मेरे बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम ये सुंदर सा टू कलर में डिज़ाइन यानी कि दो कलर रंगों का डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं कि ये डिज़ाइन हमने रेडीमेड लुक में किस तरह से बना के इसको कंप्लीट। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सिक्स के मल्टीपल में फंदे लेके दो फंदे मैंने एक्स्ट्रा लिए हैं और यहाँ डिजाइनर फंदे डालने के बाद मैंने एक सिलाई सीधी साइड से उल्टी बनाई है और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बन, उल्टी बना के मैंने ये दो सिलाइयाँ बना के कंप्लीट की हैं। तो यहाँ से बॉर्डर बनाने के बाद ये हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई है। तो पहले तो हम इस डिज़ाइन को हम उल्टी साइड से बनाना शुरू करेंगे। तो बेस देने के लिए हम पहली सिलाई सीधी साइड से पूरी सिलाई को हम ऐसे सीधा सीधा बना लेंगे। इस सिलाई को, पहली सिलाई को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये बेस देने के लिए हमने एक सिलाई सीधी सीधी बनाई है। ये मैंने पूरी सिलाई को सीधा सीधा बना के कंप्लीट कर लिया। लास्ट के फंदे को हम उल्टा
अब आ गए हैं डिज़ाइन की दूसरी सिलाई और उल्टी सिलाई की तरफ। पहले फंदे को बनाइए।
बनाएंगे या स्लिप कीजिए। पहले फंदे को तो मैंने इस तरह से स्लिप किया है, अगले फंदे हम इस तरह से ध्यान दीजिए, पहला फंदा स्लिप किया, अगला फंदा हम दो बार धागा घुमाएंगे और ऐसे उल्टा बनाएंगे। इस तरह से हमने डबल रोल करके पांच फंदे हम ऐसे डबल धागा घुमा के सिलाई पे लपेट के पांच फंदे हम इस तरह से बनाएंगे। तो ये चार और ये पांच, पांच फंदे मैंने पहला फंदा स्लिप किया, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे मैंने डबल रोल करके बनाए हैं। एक फंदा अगला उल्टा, फिर से पांच फंदे दो बार धागा घुमा के हम बनाएंगे। एक दो तीन, चार और पाँच। ये पांच फंदे दो बार धागा घुमा के बनाए। अगले फंदे को हम फिर से उल्टा बनाएंगे। अगले पांच फंदे फिर से हम दो बार धागा घुमा के बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पांच, एक फंदा उल्टा। अगले पांच फंदे फिर से दो बार धागा घुमा के बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अगला फंदा फिर से हम उल्टा अकेला बनाएंगे। फिर से हम अगले पांच फंदे दो बार धागा घुमा के एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे दो बार धागा घुमा के अगला फंदा फिर से उल्टा बनाएंगे। फिर से अगले पांच फंदे दो बार धागा घुमा के एक, दो, तीन, चार और पाँच। अगला फंदा अकेला उल्टा। लास्ट का स्टिच फंदे को हम सीधा बनाएंगे। तो ये हमने अपनी दूसरी सिलाई को उल्टी साइड से बना के कंप्लीट की। पहला फंदा स्लिप किया, अगले पांच फंदे हमने ये दो बार धागा घुमा के बनाए, फिर से एक फंदा उल्टा, फिर से पांच फंदे दो बार धागा घुमा के फिर से एक फंदा उल्टा। ये हमने अपनी दूसरी सिलाई को उल्टी साइड से बनाते हुए कंप्लीट किया। अब आ गए हैं डिजाइन की तीसरी सिलाई और सीधी सिलाई की तरफ। ये हमने उल्टी साइड से पहली सिलाई तो हमने बेस वाली हम काउंट नहीं करेंगे, तो ये हमने अपनी दूसरी सिलाई को उल्टी साइड से बनाते हुए डिजाइन की कंप्लीट किया। अब आ गई है अगली सिलाई और सीधी सिलाई की तरफ। अगली सिलाई को हम किस तरह से बनाएंगे ध्यान दीजिए। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, अगला फंदा फिर से हम सीधा बनाएंगे। अब आ गई हैं हमारे ये पांच फंदे डबल धागा करके हमने लपेटे थे, तो इनको हम ऐसे सिंगल कर लेंगे, यानी कि इनका लपेटे हुए फंदे को हम खोल लेंगे। ऐसे खोला और पांचों फंदों के हमने पांच फंदे बनाने हैं और इकट्ठे फंदे हमने ये सीधे बनाने। एक बार बनाया इस तरह से, इन्हें थोड़ा सा लूज बनाएंगे, धागा अपनी ओर दो बार, फिर से बनाएंगे हम इसे सीधा फंदा, ये तीन बार बनाया इस तरह से, फिर से धागा अपनी ओर करेंगे चार बार और फिर से इसे एक बार सीधा बनाएंगे तो पांच। ये हमारे पांच फंदों से पांच फंदे ही यहाँ पर बन गए, एक दो तीन चार पाँच। अब हम इन, इन पांचों फंदों को खुले हुए को ऐसे निकाल देंगे।
अब एक फंदा अगला जो हमने सिंगल उल्टी साइड से उल्टा बनाया था, इन्हें हम यहाँ से सीधा बनाए। अब फिर से हम पांचों फंदों को लपेटे हुए फंदों को खोल के पांच फंदों के पांच फंदे ही बनाएंगे। ऐसी सिलाई में लेंगे और सीधा फंदा बनाएंगे और इसे हम इस तरह से लूज फंदा ही रखेंगे। लूज फंदा रख के धागा अपनी ओर दूसरा फंदा फिर से बनाया, तीसरा फंदा इस तरह से, फिर से धागा अपनी ओर किया चौथा फंदा और फिर से एक बार सीधा फंदा बनाया तो पांचवा फंदा। ये हमने इस तरह से पांच फंदों से पांच फंदे बना लिए। अब अगला फंदा फिर से हम सीधा बनाएंगे। अगले पांच फंदे फिर से हम ऐसे ही खोल लेंगे। लपेटे हुए पांच फंदे थे, इन्हें हमने खोल लिया है। और अब पांच फंदों से हम इकट्ठे इकट्ठे फंदे पांचों को हम इकट्ठा बनाएंगे, लेकिन हम पांच फंदों से लूज फंदे पांच ही बनाएंगे। एक बार सीधा धागा अपनी ओर दो, फिर से तीन, धागा अपनी ओर चार, फिर से सीधा पांच, पांच फंदों से पांच फंदे। फिर अगला फंदा अकेला सीधा बनाएंगे, फिर से पांचों फंदे फिर से खोल लेंगे, एक दो तीन चार और पांच। फिर से पांचों फंदों से हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे। धागा अपनी ओर, फिर से सीधा फंदा, तीन, धागा अपनी ओर चार, फिर से एक बार बनाएंगे ये पांच, फिर से अगला फंदा सीधा, फिर से पांच फंदे ऐसे खोलेंगे, तीन चार और पांच। फिर से हम पांच फंदों से पांच फंदे ही सीधे बनाएंगे। एक धागा अपनी ओर, फिर से दो तीन चार और ये लास्ट का पांच। इस फंदे को अकेले को सीधा बनाएंगे। फिर से पांचों फंदों को खोल के पांच फंदे से हम पांच फंदे ही बनाएंगे इस तरह से सीधा, धागा अपनी ओर, दूसरा फंदा, फिर से तीसरा फंदा, फिर से धागा अपनी ओर, चौथा फंदा और एक बार फिर से हम सीधा बनाएंगे पांच फंदा। लास्ट के फंदे को सीधा।
तो ये हमने अपनी डिज़ाइन की दूसरी सिलाई को बना के सीधी साइड से कंप्लीट कर लिया है। अगली सिलाई और तीसरी सिलाई की तरफ, क्योंकि हमारी ये वैसे तो चार सिलाई है, लेकिन हम जो बेस देने के लिए हमने ये सिलाई बनाई थी उसको काउंट नहीं करेंगे। तो अब आ गई है उल्टी सिलाई की तरफ। उल्टी सिलाई में हम अपने धागे को चेंज करेंगे। तो हम ये ग्रीन वाला धागा लगा के यहाँ पर पहले फंदे को हम ऐसे उल्टा बनाएंगे। अब तीन फंदे हो और हम ऐसे ही उल्टे अगले तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो और तीन। तीन फंदे उल्टे बनाए, पहले फंदे को उल्टा बनाया स्टिच को, फिर तीन फंदे और टोटल मेरे यहाँ पर चार फंदे उल्टे। अब आगे हमने फिर से डिजाइन डालना, तो पांच फंदों को हम यहीं से दो बार धागा लपेट के ऐसे बनाएंगे, एक इस तरह से, दो, अगला तीन, फिर चार, फिर से पांच। अगले फंदे को इसको हम फिर से अकेला उल्टा बनाएंगे इस तरह से। अगले पांच फंदे फिर से दो बार धागा लपेट के बनाएंगे, दो, तीन, चार और ये पांच। पांच फंदे हमने दो बार धागा घुमा के बनाए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से एक फंदे को हम सिंगल उल्टा बनाएंगे। फिर से अगले पांच फंदे हम दो बार धागा घुमा के बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर अगला फंदा फिर से अकेला उल्टा बनाएंगे। फिर से अगले पांच फंदे हम दो बार धागा घुमा के बनाएंगे, दो, तीन, चार और पाँच। फिर से एक फंदा सिंगल उल्टा बनाएंगे। फिर से पांच फंदे दो बार धागा घुमा के, जैसे मैंने इस तरह से दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदे को अकेला और लास्ट के बचे हैं ये चार फंदे, इनको भी हम उल्टा ही बना लेंगे इस तरह से। अब आ गए हैं डिजाइन की अगली सिलाई और सीधी सिलाई की तरफ। तो पहले तो हम इन फंदों को जो परली साइड थे हमने उल्टी साइड से हमने उल्टे बनाए थे सिंगल सिंगल, उनको हम ऐसे ही सीधा बना लेंगे। ये हमने पांच फंदे यहाँ पर सीधे बनाए। अब जो ये डबल धागा लपेट के बनाए थे इन पांचों फंदों को हम खोल लेंगे, चार और एक पांच। अब हम इन पांचों फंदों को सीधा बनाएंगे और पांच फंदों का पांच फंदा ही बनाएंगे। एक बार धागा अपनी ओर किया, दूसरा, फिर से सीधा बनाया, तीसरा, फिर से धागा अपनी ओर किया, चौथा, फिर से बनाया पांचवा। ये पांच फंदों से हमने पांच फंदे ही बना लिए। अगला फंदा हम अकेला सीधा बनाएंगे, फिर से हम पांच फंदों को ऐसे खोल लेंगे। जो डबल धागा करके हमने लपेटे थे उन्हें हम खोल के पांच फंदों से फिर से पांच फंदे हम ऐसे बनाएंगे। धागा अपनी ओर दो, बनाया तीसरा फंदा ये इस तरह से, धागा अपनी ओर चार, फिर से सीधा फंदा बनाया पांच, इस तरह से। फिर से अगला फंदा हम सीधा बनाएंगे। दो सिलाई का डिजाइन है और चार सिलाई में ही कंप्लीट होता है। पांचों फंदे खोले, फिर से हम पांचों फंदे से पांच फंदे बनाएंगे। एक धागा अपनी ओर दो, फिर से बनाएंगे तीन, फिर से धागा अपनी ओर चार और फिर से पांच। अब इन पांचों फंदों को निकाल देंगे। अगला फंदा सीधा, फिर से पांच फंदे हम खोलेंगे, दो, तीन, चार और पांच। फिर से पांचों फंदों को से हम पांच फंदे इकट्ठे बनाएंगे, दो, तीन, धागा अपनी ओर, ये इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से सीधा फंदा बनाएंगे, फिर से अगले पांचों फंदों को खोल लेंगे।
फिर से पांच फंदों से हम पांच फंदे ही बनाएंगे और लूज फंदे बनाएंगे इस तरह से। एक धागा अपनी ओर, दो, फिर से तीसरा फंदा, फिर से धागा अपनी ओर, फिर से ये पांचवा फंदा, फिर से लास्ट के बचे हैं ये चार फंदे, तो इन्हें हम सीधा ही बुन लेंगे। तो ये हमने अपनी सिलाई को सीधी साइड से बना के कंप्लीट कर लिया। अब आ गए हैं अगली सिलाई और उल्टी सिलाई की तरफ। अगली सिलाई में फिर से जैसे मैंने यहाँ पर बेस देने के बाद अगली सिलाई उल्टी साइड से पहली सिलाई बनाई थी, इसी तरह से फिर से हम येलो कलर का धागा लगाएंगे और जैसे मैंने यहाँ से बनाया था एक फंदा उल्टा बना के फिर पांच फंदे फिर से हम येलो कलर से डबल रोल करके बनाएंगे, एक सीधा, फिर से पांच फंदे दो बार धागा घुमा के इन्हीं चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगे तो हमारा डिजाइन कुछ इस तरह से बनता हुआ आएगा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। यदि आपको मेरा डिज़ाइन पसंद आए, मेरे बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली नई अच्छी सुंदर सी वीडियो के साथ।